सनातन धर्म में हर साल माख महीने के सुकल पक्च की एकादसी तिथी को जया एकादसी कहते हैं इस दिन जगत के पालनार स्री हरी विश्नु जी की फूजा उपासना काविधान है पंचांग के अनुसार इस बार 20 फरवरी को जया एकादसी मनाई जागीगी यानि की मंगलवार को धार्विन मान्यता है कि जया एकादसी के दिन विशनुजी की बिदिवत पुजा करने और ब्रत रखने से पुर्णी फैलों की प्राप्ती होती है और जीवन के सभी कष्टों से छुटकारा मिलता है जया एकादसी के दिन सुक समरिधी के लिए कई विशे सूपाई भी किये जाते हैं आए जानते हैं जया एकादसी की सही डेट, सुम्मुहुर्थ, पुजा विदी, मंत्र, पुजा सामेग्री और आरती हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल माग मैने के सुकलपक्च की एकादसी तिथी का आरंब 19 फरवरी को सुबह 8 बजकर 49 मिनट से हो रहा है और अगले दिन यानि 20 फरवरी 2024 को सुबह 9 बजकर 55 मिनट तक रहेगा इसलिए उदिया तिथी के अनुसार इस वार 20 फरवरी को जया एकादसी का ब्रत रखा जाएगा अब जानते हैं पुजा मोहुर्थ इस दिन सुबह 9 बजकर 45 मिनट से लेकर दो फर 2 बजकर पुजा का सुमोहुर्थ बन रहा है पारण का समय जया एकादसी के पारण का सुमोहुर्थ 21 फरवरी 2024 को सुबह 6 बजकर 55 मिनट से सुबह 9 बजकर 11 मिनट तक रहेगा पुजा सामेकरी लिष्ट जानते हैं जया एकादसी की पुजा के लिए विश्णो जी की प्रतीमा फल फूल सुपाडी लौंग पंचामडित तुलसी दल चंदन मिठाई अच्छत दिपक धोप समेत सभी पुजन सामेकरी एकत्रित कर लें अब एकादसी की दिन सुबह जल्दी उठें घर के मंदिर की साफ सफाई करें विश्णो जी का अस्मरन करते हुए ब्रत का संकल पले अब मंदिर में एक साफ चौकी पर विश्णो जी की प्रतीमा अस्थापित करें उन्हें फल फूल धूप दीप और नवेद अरपित करें विश्णो जी के बीज मंत्रों का जाप करें इसके बाद पंचामरित में तुलसी की पत्ती डाल कर भोग लगाएं अंत में सभी दे कादसी का मंत्र है ओम हूं विश्णवे नमा और ओम नाडायनाय नमा मंत्र का जाप कर सकते हैं इसके अलावा इस दिन विश्णो सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं और इसकी आरती है ओम जै जगदीश हरे स्वामी जगदीश हरे भगत जनों के संकर छर्मे दूर करें यह आ अगर आपको सुनना हो तो उस पर आप सुन सकते हैं मेरी यूटूब चैनल पर वीडियों पर बने रहने के लिए धन्यवाद.